हाई फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ सेयर करने जा रहा हूँ विंटर इसमेसल और सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली सुपर टेस्टी, क्रिस्पी और क्रंची एकदम पजार जैसी मुंग फली की चिक्की फ्रेंड्स मुंग फली की चिक्की बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 100 ग्राम मुंग फली, 100 ग्राम चौप्ट क्या हुआ गूर, एक छोटा चमच इलाइची पाउडर और एक चमच घी इस परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपकी चिक्की विल्कुल परफेक्ट बनने वाली है फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की और और रखते हैं पेन को मेडियम फलेम पर और डाले मुंग फली को पेन पर और कर्शी चलाते हुए मुंग फली को भून ले, दियान रखें फ्रेंड्स कि इसका फलेम को हाई नहीं रखना है, मेडियम ही फल नहीं तो मुंगफली के दाने अंदर से कच्चे रह जाएंगे और जल जाएंगे यह से चिक्की का स्वाद बिगड जाएगा और खाने में फिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा फ्रेंड्स यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे मुंगफली बहुत अच्छे से कर लेंगे हमने मुंगफली से सारे जिल्के को हटा दिया है फ्रेंड्स आप बेन में डालें गुड और थोड़ा सा पानी और करशी को चलाती हुए गुड के मेल्ट होने और गुड में अच्छा सा बॉइल आने तक पका ले अब चेक कर लेते हैं पानी में थोड़ा सा की गुड बंद रहा है की नहीं आप देख सकते हैं फ्रेंड्स गुड अच्छे से बंद रहा है अब डालें गुड में बुने हुए मुंगफली को और अच्छे से मिला लें चिक्की बनाते समय फ्रेंड्स यही दियान देना चाहिए की गुड पानी में बंद रहा है की न यहां पर हमारा मुंफली का चिक्की भी रेडी हो गया है अब जट पर से धाली को करते हैं घी से ग्रेसिंग और मुंफली को ट्रास्पर कर देते हैं और इस तरह से चारों तरब को दबाते हुवे फैला लेते हैं अब चाकू की मदद से स्क्वायर सेप में कट लगा कर एक गंटे की लिए छोड़ दें ताकि चिक्की पुरी तरह से ठंडा हो जाए और सेट हो जाए तो लेजे फ्रेंड्स तयार है सुपर टेस्टी क्रिस्पी और क्रंची मुंफली के चिक्की जिसके सामने बजार की चिक् तो घर पर बनाना बंदा ही है अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को दें धेर सारा लाइक और आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा तब तक के लिए गुड़ बाई एंड टेक केर